हेलो दोस्तों आसा करते हैं आप सभी की तयारी बढ़ियां चल रही होगी उसी में कुछ एड़ ओन करने के लिए हम PT 365 डिसकस कर रहे हैं इस लेक्चर में हम Science and Technology का Current Affair डिसकस करेंगे और यह Science and Technology का Second Lecture है आए देखते हम इसमें आज का टॉपिक क्या है डिसकस करने का आज हम इसमें डिफेंस से रिलेटेड जो भी Current Affair होगा उसको डिसकस करेंगे डिफेंस और सबसे पहले हम इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ MCQ सॉल्व करेंगे अगर आप यह MCQ Comfortably Solve कर ले रहे हैं इसका मतलब यही है कि आप यह सारे टॉपिक आपके पढ़े हुए हैं और आपको किसी अन्द टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करने की अवसकता है तो आए हम कुरू करते हैं पहला कॉस्चन है CDS से रिलेटेड कीफ आफ डिफेंस स्टाप से संबंधित कतनों पर ध्यान देना है पहला कथन है CDS का पद वर्स 2015 में स्रिजित किया गया दूसरा कथन है 62 वर्स से कम आयू का कोई भी सेवरत या सेवा निर्वित लिफ्टिनेंट जनरल एयर मार्सल या और वाइस एड्मिरल इस पद की पर नियुक्ति के लिए पात्र है तीसरा है CDS राष्टपती का प्रमुक्ष सैन सलाहकार होता है इन तीनों में से कौन कौन से कथन सही है सही विकल्प आपको चुनना है केवल एक केवल दो केवल एक और तीन या उपरोक्त सभी इन में से कौन सा विकल्प सही है आप पॉस करके अपना एंसर दें इसका राइट एंसर है बी केवल दो सही है क्योंकि CDS का पद 2015 में नहीं 2019 में स्रेजिन किया गया है दूसरा एज़िटिस सही है और CDS राष्टपती के प्रमुक्ष सैन सलाहकार नहीं होता है यह रच्छा मंत्री का सलाहकार होता है रच्छा मंत्री का सलाहकार होता है नेक्स्ट कोश्चन निम्लिकित में से कितने युग में सही सुमेलित है एक साइट क्रूज मिसाइल दी गई है और उनको डेवलप करने वाले संबंधी देशों के नाम दिये गए है ब्रमोस का संबंध क्या भारत से है क्या ब्रमोस मिसाइल भारत में डेवलप की गई है हारपून इजराइल में एक्सो सेट फ्रांस में और कालिबर के एल आई बी आर कालिबर रूस की सुपर क्रूज मिसाइल है इनमें से कितने विकल्प सही है क्या केवल एक सही है केवल तीन या उपरोगत सभी पाउस करके आप अपना एंसर दें इसमें से सी सही केबल तीन विकल्ब सही है ब्रमोस्त भारत का है एक्सो सेट फ्रांस का है और कालेबर रूस का है हारपून यू यसे का है हारपून क्रूज मिसाइल यू यसे द्वारा डेवलप की गई है अंगला क्वेस्चन है हाल ही में चर्चा में रहा हेलिना सब्द का संबंध निम्नलखित में से किस से है हेलिना का संबंध निम्नलखित में से किस से है या यह टार्पीडो है या एंटी टैंक गाइडेंड मि सुक्ता साऍक प्राइज प्राइजी जी कज़िए उसका राइट एंसर है एंटी टेंग गाइड़ मिसाहिल बी इसका सेकड़ डॉप ससी है है ये पना एं ट्ली टेंग गाईड़ मिसाहिल है हाली में चर्चा में रहा वागीर सब्द का संबंध निम्न गितमें से किस से है क्या है भारत में निर्मित युद्ध टैंक है या सल्तनत कालीन करप्रणाली है या ये एक प्रकार की पंडुबी है या ये एक युद्धक हेलिकप्टर हलका युद्धक हेलिकप्टर है पॉस करके आप अपना एंसर दें इसका राइट एंसर है पंडुबी वागीर एक प्रकार की पंडुबी का नाम है वागीर इसको हम अभी डिसकस करेंगे आंगे अंगला क्वेश्चन है न्यूक्लियर पावर अटेक सम्मरीन से सम्मंधित कत्रों पर ध्यान देना है पहला है यह परमाडु हत्यारों से लैस परमाडु उर्जा संचालित लडाकु पंडुबी है दूसरा कतन है बरतमान में केवल छे देशों के पास परमाडु उर्जा से चलने वाली पंडुबीया है यह देश हैं यूके यूएसे भारत रूस फ्रांस और चीन इन में से सही पर चुनाव करना है किया केवल एक आप्शन सही है केवल दो एक और दो दोनों सही है यह इन में से कोई भी सही नहीं है पॉस करके आप अपना राइट एंसर दें इसके राइट एंसर है इसके पर आप्शन बी निकलियर पावर अटेक सबमरीन यह परमाडु हत्यारों से लेस है पर्माड उर्जा से संचालित तो है लेकिन पर्माड हथियारों से लेस नहीं है इसलिए ये पहला अप्षन गलत हो जाता है नेक्स्ट कुस्चन है प्रोजेक्ट फिप्टीन बी इसका संब्ध निनलगित में से किस से है या यह बिद्धवनसक युद्ध पोतों के निर्माड से संबंदित है प्रोजेक्ट फिप्टीन बी या पर्माड हथियारों से लेस पंडुबियों के निर्माड से संबंदित है या या चीन से लगने वाली सीमा के 15 रड़ नीतिक छेतरों में संरचनातमक विकास से संबंदित है या नीत या एक द्वारा जारी 15 वर्सी कोई कार्योजना है आप इसका पॉस करके इसका राइट एंसर दें इसका राइट एंसर है प्रोजेक्ट 15B विद्ध्वनसक युद्ध पोतों के निर्मार से संबंदित है अंगला क्वेश्चन है प्रोजेक्ट 75 आई का संबंद निम्रकित में से किस से है क्या है विद्ध्वनसक युद्ध पोतों के निर्मार से संबंदित है उन्नत पंड़ुब्वियों के निर्मार से संबंदित है या 75 उप्ग्रहों की मदद से सम्पूर्ण भारत में इंटरनेट की उपलबधता सुनिशित करने से संबंदित है या युद्धक टैंकों के निर्मार से संबंदित है पास्स करके आप अपना right answer दें इसका right answer है यह उन्नत किस्म के पंडुबियों के निर्मार से संबंधित है प्रोजेक्ट 75.I. उन्नत किस्म के पंडुबियों के निर्मार से संबंधित है आए आज कि हम अपने topic पे चलते हैं डिपेंस का पहला topic है Solid Fucticamente Ramjet Technology SFDR Technology यह अभी चर्चा में इसलिए है क्योंकि DRDO ने उडिशा के तड़ पर इसका सफलता पूर्वक परिक्षण किया था इसलिए यह चर्चा में DRDO के बारे में तो आप सभी जानते ही हैं कि यह तीनों सेनाओं को तक्निकी समाधान उपलग्द करवाने की सीर से संस्ता है भारत मे SFDR क्या है? यह मिसायल प्रणोदन अक प्रणाली है यह एक प्रकार की मिसायल प्रणाली है जिसमें Reduced Smoke Nodule List मिसायल बूस्टर के साथ Trust Modulated Roket Induct Roket का इस्तमाल होता है और यह भारत रूस की सन्युक्त अनुसंदान का एक प्रिडाम है और इसके रिचर्च के दौरान इसने मैक 3 की गती हासिल की थी यह प्रणाली ठोस इंधन वाले एर ब्रीधिंग रेमजेट इंजन का प्रियोग करती है अब SFDR- टकनिकी का मात तो क्या है इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस यह है यह जमबी दूरी की हवा से हवा में मार कर सकने वाली मिसाइल को विक्षित करने में ठमता परदान करेगी अब यह जमबी दूरी क्यों तरह करती है लंबी दूरी तेह करने का मेन रिजन है क्योंकि ये मिसाइले आक्सी कारक के रूप में आक्सीजन एक आक्सीजन का अलग कमपार्टमेंट बनाने के वसकता नहीं होती मिसाइल जैसे ये मिसाइल है यह वाई मंडल के द्वारा आक्सीजन लेता है इसलिए आक्सीजन को जो भी वेट होगा जो भी कमपार्टमेंट है वो खाली रह जाता है तो यह हलकी हो जाती है जिस करण से इसकी दूरी में इजाफ़ा हो जाता है तो यह लंबी दूरी की हवा से हवा में मार करने वाली मिस पार्किट्टों के विपरीद रेमजेट उडान के दारान आक्सीजन वाई मंडल से लेता है यह बजन में हलका होता है और अधिक इंधन ले जा सकता है इसकी रेंज 70 से 340 किलो मीटर के बीच में रहती है अब हम देख लेते हैं कि रेमजेट और स्क्रेमजेट में अंतर क्या है कि इसमें टोटल तीन अब्धारणा यह होती है एक को रेमजेट टेकनोलॉजी कहते है और एक एक क्रैमजेट टकनोलॉजी होती है और एक डूज़ मो रेम जेट होता है ड्यूल मो रेमजेट कasma करते है कि उसकी स्पीड में कुछ हंतर करके एक बार रो इस उस रेमजट क कोई भी कंप्रेशन रिजिन नहीं होता है। और यह बोल्वब इसघर रहते हैं अपने इस्थान पर जैसे धप अगर यह कोई भी वायव है कि उसमोस्ति कर गती कर रहा है तो इसमें हवा का ट्रेटर लगा सी स्कुख के योड ड्रैग लगेगा इधर तो जितना ज़्यादा ड्रैग फोर्स होगा उसका हवा का टंप्रेचर बढ़ेगा जिस करण से यहां पर बर्निंग होगा और यह कंप्रेशर का काम करेगा यह बीना घूमने वाले कंप्रेशर का उप्योग करके सामने से आ रही हवा को दहन के लिए संपीरिट करने है तो यान के फारवर्ड मोशन का उप्योग करता है लगवक तीन मैक की सुपरसोनिक गति पर सबसे अधिक दच्चता से काम करता है और यह 6 मैक की गति तक काम कर सकता है ramsdra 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 my priorit mari की गतितर काम कर सकता है अगछाएесь कर अब ऐसकी कि दस्याइन की गतितर पहुंच जाने पर इसकी कंशता में अधGE आ है लेसमे는 पहुं具 हो जाता है तो eh लेकिन टर्वाइन मूब करती है रोटेट करती है लेकिन रेमजेट इंजन में और इसक्रेमजेट इंजन में टर्वाइन रोटेट नहीं करती है इसक्रेमजेट यह हाइपरसोनिक गति पर कुसलता पूर्वा काम कर लेती है और सुपरसोनिक देहन को संभव बनाता है यह इधन के रूप में हाइड्रोजन और आकसी कारक के रूप में वाई मंडली आकसीजन कौपियों करता है और आपको पहले ही बता चुगा कि रैम जेट और स्क्रैम जेट में दोनों में कोई भी मूविंग पार्ट्स नहीं होते है डूल मोड रैम जेट क्या है यह रैम जेट मैक चार से आठ की रिंज पर इस क्रैम जेट में बदल जाता है जब इसकी स्पीड चार से आठ मैक के बीच में होती है तो यह इस क्रैम जेट में बदल जाता है इसका अर्थिया है कि सब सोनिक और सुपर सोनिक दहन सिल मोड दोनों में कुछ अलता से ये इंजन परिचालन कर लेता है अंगले टापिक है CDS से रिलेटेड ये चर्चा में क्यों है क्योंकि लेटिनेंट जेनरल अनिल चौहान को अंगला CDS निक्ट किया गया है याद रखेगा लेटिनेंट जेनरल अनिल चौहान को निक्ट किया गया है इससे आपको ये पता चलेगा कि किस रहें का अधिकारी निक्ट किया जा सकता है CDS के पद पर CDS के बारे हम कुछ जनकाई ले लेते हैं CDS का पद वर्स 2019 में स्रजित किया गया और वह इस्थल सेना नो सेना और वाई सेना का प्रमुक सेना दिकारी होता है इसकी पातरता 62 वर्स से कम आयू का कोई भी सेवा रत या सेवा निर्वित्त लेटिनेंट जनरल एयर मार्सल और वाईस एडमिरल इस पद पर निक्ट के लिए पातर होते हैं और से डियस पद के सिफारिस के दरदी यह तीन कमेटी बनाए गई थी एक कार्गिल समिछा समीछा समीछी 2000 वे बना गई थी इन्होंने इसकी रिकमेंडेशन की थी और रच्छा और सुरच्छा पर नरेश चंद्र समीछी यह 2011 में गठत की स्थी और शेटकर समीछी 2016 में गठत की गई थी इन्होंने भी cds पद के लिए प्रस्ताओ दिया था कि cds का पद स्रजित किया जाना चाहिए इसका कारकाल के सरकार cds की कारकाल को अधिक्तम 65 वर्स की आयू तक 65 वर्स की आयू तक कर सकती है और इसका कारकाल तीन वर्स या 65 वर्स जो भी पहले हो तीन या 65 वर्स जो भी पहले पूरा कर जैसे 62 वर्स है का मायू का कोई भी लेटिन जनरल रंक काधिकारी निक्ठ होता है CDS के लिए और मैक्सिमम तीन साल के लिए शेवा दे सकते हैं उसके बाद ये शेवा नहीं देंगे उसके बाद उनको रिटायर कर दिया जाएगा ऐसा 65 वर्स या 3 वर्स जो भी पहले आएगा वही इनका कारकाल होता है CDS की भूम काई और इनकी सक्तियां क्या है CDS रच्छा मंत्राले के अंतरगत सैन कारविभाग का प्रमुक होता है CDS मौजूदा Chief of Staff Committee का भी इस्ताइध्यच होता है और यह रच्छा दिगरहन परिषद और रच्छा यूजन समिती का भी सतस होता है और CDS रच्छा मंत्री का प्रमुक सैन सलाहकार भी होता है ये परमान्व कमान प्राधिकरण के सेन सलाहकार के रूप में भी कारिक करता है अंगला टॉपिक हमारा जी सेट सेवन सेटलाइट जी सेट सेवन की उन्यूज में था क्योंकि अभी भारती सेनने आपरेशन स्काई लाइट के तहत इनकी ऑपरेशनल तैयारी का एक जायजा लिया है कि ये जो जितने भी ये जी सेट सेटलाइट के तहत उपग्रह जो इस्तापित किये गए है तो क्या वो ऑपरेवल हैं या बस ऐसे ही आसमान में लटके हुए है तो उसके लिए एक अभ्यास आयोजित किया गया था उसी को हम ऑपरेशन स्काई लाइट कहते हैं ये भी याद रखेगा ऑपरेशन स्काई लाइट किस से रिलेटेड है जी सेट स्रेंखला के उपग्रहों के ऑपरेशनल तैयारी को जानने से रिलेटेड है उपग्रह अधारित प्राणाली की आपरेशन तैयारी के लिए एक अभ्यास वजित किया गया था इसे ही स्काई लाइट प्रोजेक्ट कहते हैं अब जी सेट्स स्रंकला से रिलिटेट कुछ फैक्ट है पहला फैक्ट तो यह है कि थल सेना के पास वर्तमान में कोई भी समर्पित उपग्रह नहीं है थल सेना के पास अभी कोई भी समर्पित उपग्रह मतलब ऐसा कोई उपग्रह नहीं है जो केबल थल सेना के लिए काम करता हो इसके लिए G67 भी उपग्रह प्रस्ताओं को मंजूरी प्रदान की गई है जो कि सिर्फ खल सेना के लिए सहयोग प्रदान करेगा लेकिन वायू सेना और नौ सेना के पास उपग्रह उनके पास समर्पित उपग्रह हैं वायू सेना और नौ सेना के पास बरत्मान में सेना G671 की संचार चमताओं का 30% उप्योग कर रही है जी सेट सेवन स्रंकला उपग्रह के बारे में देख लेते हैं कि यह संकला भारती अंतरिचन संदन इसरो द्वारा विक्सित एक उन्नत उपग्रह है यह रच्छा सेवाओं की जरूरतों को पूरा करने पर केंदरित है यह इंपार्टन टॉपिक हो जाता है कि जी सेटेवन किसी उप्यों के लिए our option बना सकता है कि यह सामाने नागरिपों के इंटर्नेट के लिए हो इंटर्नेट उपलब्द करवाने के लिए नहीं है यह रच्छा सेवाओं की संचार जरूरतों को पूरा करने के लिए अब यह सेनको के लिए इंटर्नेट प्रोवाइट करवा सकता है लेकिन समाने नगरियों के लिए नहीं जी सेट सेवन उग्रह को वर्स 2013 में प्रचेपित किया गया था इसका उप्योग मुकुरूब से भारती नौसेना अपनी संचार हो सकताओं के लिए करती है यह नौसेना को एक सुरच्चित और रियल टाइम संचार लिंग के इस्तापित करने मदद करता है सेट सेवन और still एक सभाटाबर कमीद करता है और जो जी सेट सेवन भी है तल सेना को प्रतान करेगा जो की अभी प्रस्ता भीत है जी सेट सेवन भी मुकुरूब से थल सेनक संचार जूरुत को पूरा करेगा यह सीमेवरती शेतरों सेना को अपनी नेगरानी बढ़ाने में मदद करेगा अंगले टॉपिक है ब्रम्होस मिसाइल से रिलेटेड यह सुर्कियों में इसलिए है क्योंकि फिलिपिन्स ने ब्रम्होस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ने खरीद के लिए 375 मिलियन का एक और दिया है भारत को ब्रम्होस मिसाइल के बारे में क्या है यह लंबी दूरी की मारक चमता वाली एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल प्रणाली है इसको भी माइंड में रखिएगा सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है या कोई बैलेस्टिक मिसाइल नहीं है इसे भूमी इस्तित और समुद्र अधारित लच्चों को के विरुद्ध भूमी और भूमी समुद्र और हवा से दागा जा सकता है ब्रम्होस को भूमी समुद्र और हवा तीनों इस्तानों से दागा जा सकता है लेकिन कहां पे भूमी और समुद्र अधारित लच्चों पे ब्रम्होस को हवा में अधारित मतलब वायू में अधारित लच्चों के लिए नहीं यूज किया जाता है इसे भूमि इस्थित और समुद्र आधारत लच्छों के विरुद्ध भूमि समुद्र और हवा से दागा जा सकता है और ब्रमोस मिसाइल का Вिकास भारत और रूस के दौरा किया गा ॹबारत का तो DRDओ ही है रूस के एक है मशीनो इस्टोनिया संस्ता है रूस की उसके द्वारा विक्सित किया गया है ब्रमोस को भारत और रूस के द्वारा इसका नाम करना भारत की ब्रमोपुत्र नदी और रूस की मास्कोवा नदी के नाम पर किया गया है ब्रमोपुत्र और मोस्कोवा नदी के ना जमूल रूप से 290 किलो मीटर तैंग की गई थी। बारत वर्स 2016 में मिसाइल प्रद्योगी की नियंतरण विवस्था में शामिल हुआ था। अमेरिका और उसके सही योगिं की है टॉम हॉक मिसाइल इजराइल की है सी ब्रेकर जो ब्रमोस के समकच्छ माने जाती है और पी 800 ओनिक्स या या कौंत ये रूस की मिसाइल है ये याद रखिएगा ये ब्रमोस की समकच्छ मिसाइले हैं टॉम हॉक HD1 सुपरसोनिक मिसाइल इजराइल की सी ब्रेकर और पी 800 अब क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल में अंतर देख लेते हैं क्रूज मिसाइल ये मानो रहित स्वचलित लच को भेदने तक निर्देशित मिसाइल है स्वचलित निर्देशित मिसाइल है क्रूज मिसाइल ये अपने उडान पत्पी अधिकान समय तक वाई गत की लिफ्ट के मादम से उडान भरती है ये प्रत्वी के वाई मंडल के भी है 160 Sunny और भारत की क devastation क्या होती है यह व yapmış प्रचिए वक्र होता है यह ऐसा जो बख्रेख बनता है यह बैलेस्टिक क्वक्र कहलाता है ऐसमें क्या होता है की एक Boland रजय को रख लगा होता है एक रॉकेट है बूस्टर लगा होता है यह एक निश्चित दूरी पर जैसे लच जो भी तैंग करेंगे उस हिसाब से कल्कुलेट करके एक निश्चित उचाई तक जाता है फिर बूस्टर यहां से अलग हो जाएगा बूस्टर अलग होने के बाद यह फ्री फा में राकेट बूस्टर के मादर से एगनेशी दिजाई उचाई तक पहुंचा जाते हैं आपको बता चुका हूं और गृत्व करसंड के अधीन यह अपने लच्छ पर हमला कर देती है प्रतवी स्रंखला की जितनी मिसाइल है अगनी स्रंखला की और धनुस यह सभी बैलेस्ट से कम है तो सबसोनिक और दो से तीन मैक के बीच में है तो सूपर सोनिक और पांच मैक से जादा है तो हाइपर सोनिक कह राएगा तुर्कियों में रही अन्न मिसाइलों के बारे में देख लेते हैं अगनी मिसाइल अगनी मिसाइल को भारत के परमाड़ू हतियारों के लिए एक आधार के रूप में जाना जाता है अगनी सीरीज की जितने भी मिसाइल है ये परमाड़ू हतियारों के एक आधार के रूप में जाने जाते हैं अगनी थ्री अगनी थ्री का भी परिष्ण किया गया है जिसकी मारक चमता 3000 किलो मीटर से अधिक है और यह अधिक का पेलोड ले जाने में सच्छम है अगली मिजल जो चर्चा में है वो है यह डिफेंस सिस्टम है भारत कुरू से S400 मिल गया है एक लंबी दूरी की सचल सतह से सचल सतह से यानि कि मूविवल वेहिकल जैसे ट्रक वगएरे में इसको रखके हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है यह प्रणाली चार अलग-अलग मिसाइलों से लैस है यह और नवार्निंग एन कंट्रोल सिस्टम यानि कि आवाक्स विमानों को यह इनको विमानों को बेलेस्टिक मिसाइल को भी विद्धुन्स कर सकता है यह लगभख 400 किलोमीटर 200 किलोमीटर और 120 किलोमीटर और 40 किलोमीटर तक की दूरी में इनको विद्धुन्स कर सकता है इसक से ज़्यादा लच्चों को यह एक साथ निसाना बना सकता है S-400 सिस्टम एंटी टेंक गाइड़ मिसाइल का भी विकास किया गया है DRDO के द्वारा वदेशी रूप से विक्सित किया गया है जो की करने के लिए उप्यों किया जाएगा उन्हीं को ही बक्तर बंद वाहन कहते हैं इसे मल्टी प्लेट फार्म लांच छमता के साथ विक्सित किया गया है अंगल सिस्टम है मैन पोर्टेबल एंटी टेंक गाइड़ मिसाइल मानों के द्वारा उसको यह एक इस्थान से दूसरी इस्थान तक मैनुवली पोर्ट किया जा सकता है इसमें मसीनों कियो सकता नहीं पड़ेगी यह DRDO नहीं इसको विक्सित किया है यह सुदेशी एंटी इस्था के साथ इस मिसाइल को एक ही कृत मैन पोर्टेबल लांचर से दागा जा सकता है इसमें इंफ्राडे इमेजिंग सीकर यह सब इतना डिटियल ज्यादा नहीं जाएंगे अगर जाएंगे भी तो फिर ना टेम्ट करिएगा इतना समय समय क्यों लगाना कम दूरी की सत बोद परताइनात की जाने वाली हथियार प्रणाली है सी स्कीमिंग करने वाले लच्छों को लच्छों सहित सीमें दूरी के विभिन हवाई खतरों को निष्प रभावी कर सकती है सी is कि मतलब होता है जैसे समुद्र में कोई है वो आंखमुचवणी का खेलका देखने में नहीं आ रहे एक जगह इस्थिर नहीं है उसको भी यह लच्छ बना सकती है वी यल एस आर एसे एम सिस्टम कि इसकी रिंच 40-50 किलो मिटर की है और मतलब ये होरिजंटली 40-50 किलो मिटर जा सकती है और वर्टिकली 15 किलो मिटर तक का इसके रिंच है इसका डिजाइन अस्त्र मिसायल पर अधारित है जो द्रिश कीमा से परे हवा से हवा में मार करने वाली मिसायल है अस्त्र यह प्रणाली च्छाय उडानों का सफल परिछन किया गया है यह कम दूरी की सताइस से हवा में मार कर सकने वाली मिसाल प्रणाली है तो देशी रूप से रिजन की गई है यह प्रणाली सत्रु के हवाई हमलों के दरौन सेना की ससत्र टुकडी को आगे बढ़ने के लिए एक स अंगला है बेरी सौर्ट रेंज एर डिफेंस सिस्टम इसमें कुछ भी नहीं है पढ़ने लाइक जो एक्जाम में पूछेगा नेक्स्ट इंपोर्टन्ट है हेलिना यह एक्जाम में पूचा जा सकता है यह आप इसको 5 स्टार जैसा इंपोर्टन्ट दे सकते हैं हेलिना यह क्या है यह एंटी टैंक गाइड़ मिसाइल सिस्टम है और यह सुदेशी रूप से विक्सित मिसाइल है इसको हेली कैप्टर से लांच किया जा सकता है इसको ऐसे याद रखेगा हेलिना हेली कैप्टर हेलिना हेली कैप्टर से लांच किया जा सकता है यह तीसरी पी सिस्टम सभी मौसमों में कार करने में सच्छम है अस्त्र MK1 ये कि बियांड विजूल रेंज की हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है अस्त्र MK1 मिसाइलों के लिए भारत डायनेमिक्स लिम्टेड के साथ एक अनुबंद पर हस्ताच्छर किये हैं DRDO ने इन मिसाइलों और संबंधित प्रणालियों के लिए बियांड विजूल रेंज को प्रद्योगी की हस्तांतरित की है इसकी रेंज बीस नॉटिकल मालिया 37 किलो मीटर तक है यह हवा से हवा में मार कर सकने वाली मिसाइलों की एक प्रणाली है इस मिसाइल को भारती वाई सेना के सुखोई 30 MK1 मिक 29 जैसे लड़ागों को विमानों पर उएनात किया गया है अंगला मिसाइल सिस्टम है प्रल्य डी या डी यो द्वारा विकषित किया गया है प्रल्य मिसाइल के बारे में जानकार लेूजे यह सता से सताह में मार कर सकने वाली मिसाइल है 10 मीटर से कम किसा ठीकता है इसकी और मारक छमता देड़ सो से 500 किलो मीटर तक की है इसमें मारक दरसन परडा ली है अत्यादुनिक नेविगेशन और एक एकरित एविएशन सिस्टम सामिल है मारा एंगलर टॉपिक है सब मरीन्स, पंडुबी यह न्यूज मीज बिए क्वागीर नाम की पंडुबी नौशेट में सामिल की गई है वागीर नाम के पंडुबी ये question भी इसका फ्रेम किया गया था वागीर नाम के पंडुबी नो सेना में सामिल की गई है इसे मचगाव डॉक से प्याड लिम्टेड द्वारा बनाया गया है प्रोजेक्ट 75 के तहत इन पंडुबियों का निर्माण फ्रांस के नेवल गुरुप से प्रदोग की हस्तांतरण के मध्यम से किया गया है ये रखिएगा प्रोजेक्ट 75 के तहत मचगाव डाक्यार लिम्टेड ने जो वागीर नाम के पंडुबियों बनाया है और इसमें से अंड़ 5 पंडुबिय अभी है कलवरी, खंडेरी, करंज, वेला और वगसीर इनके निर्माण में फ्रांस के नेवल गुरुप से प्रदोगी हस्तांतरण है अधिकतर रूस से हम लोग करते है रूस से, तो यह रूस से नहीं, फ्रांस ऐसे प्रदोगी हस्तांतरण किये है इनमें युद्ध, पोत, रोधी वा पंडुबिय रोधी अभियान चलाने खुफिय जान का रेकत करने, निगरानी करने और 9 सेन माइनस बिछाने के लिए इनको डिजाइन किया गया है अब पंडुबियों का वरगी करन किया गया है इसके अनुसार, एक पंडुबिय होती है सबमर्सिवल सिब बैलेस्टिक निकलियर एक होती है निकलियर पावर अटेक सबमरीन और एक होती है डीजल एलेक्ट्रिक अटेक सब्मरीन तो सब्मर्सिवल सिप बैलेस्टिक निकलियर क्या है? यह अंतर महादूपी यह अंतर महादूपी मिसाइलों के लिए ऐसे लांचिंग प्लेटफरम के रूप में कार करती इसका एक उधारण है दूसरा है नुकलियर पावर अटेक समरेनी से एक क्वेश्चन भी बनाया गया था यह गैर परमाडू हतियारों से लैस इन तो परमाडू संचालित लाड़कू पंडूपी है यह माई सिद्ध में सामिल होने दूस्मनों के जहाजों को खोच करके उन्हें नष्ट करने और युद्धक समूं के परिचालों का समर्थन करने के लिए रिजान किया गया है यह केवल छे देशों के पास है छे देश कौन कौन से हैं जनके पास परमाणों गुज़े से चलने बाली पंडूबिया है यूनाइटेट किंगडम, यूके, यूएसे, चीन, रूस, भारत और प्रांस इसमें इजराइल सामिल नहीं है अंगली सम्मरीन है डीजल इलेक्ट्रिक अटेक सम्मरीन यह डीजल इंजन का द्वारा चलित होती है परमाणों इंधन द्वारा चलित नहीं होती इसमें बैटरी की एक निश्चित चमता के कारण समय समय पर इसको उपर आना पड़ता है सताय की उपर आना पड़ता है इस कारण से इसकी लिमिटेशन्स है भारत में डीजल एलेक्ट्रिक अटेक सब्मरीन में शुमार क्लास जो की जर्मानी से है किलो क्लास या सिंद्र गोज क्लास रूस से है तथा कलवारी क्लास की इसकारफिन पंडूबियां शामिल है अन्न महत्पून पंडूबियां जो चर्चा में थी कुछ अन्द सब्मारीन, सिप्स एंड एरक्राफ्ट कैरियर्ज़ जो चर्चा में थे उनको देख लेते हैं पहला है आई एनस विक्रांट आई एनस विक्रांट ये क्यों चर्चा में है क्योंकि प्रधान मंतरी ने भारत की पहले सुदेशी विमान वाहग पोत आई एनस विक्रांट को नौसेना में सामिल किया ये पहला सुदेशी विमान वाहग पोत है जो की 70% से अधिक इसमें सुदेशी सामगरी इस्तिमाल की गई है 70% से अधिक सुदेशी सामगरी इस्तिमाल की गई है इसलिए इसको सुदेशी विमान भाग पूद पहला सुदेशी विमान भाग पूद कहा जाता है आइनेस विकरांद को भारती नौसेना डिजाइन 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 किया है और इसका निर्मान कोचीन से प्यार्ड लिम्टेड दौरा किया गया है यह पोद परिवान और जलमार्ग मंतराले के दिन आता है भारत के पास पहले भी विमान भाग पोद थे लेकिन या तो बिटिस द्वारा बिटिस साहता द्वारा बने हुए थे या फिर रूस की साहता द्वारा निर्मित थे बिटिज द्वारा INSB करांद पहले से बना हुआ था लेकिन अब जो INSB करांद बना है वो इसमें 76% से अधिक भारती टेकनोलोजी या भारती समगरी का उप्योग किया गया है प्रोजेक्ट 15B प्रोजेक्ट 15B के तहट बने मोर मुगाओ और सूरत पोतों को हाल ही में भारती 909 को सुपूर्द कर देगा इस दो पोत अभी सुपूर्द किये गए हैं इसलिए चर्चा में था प्रोजेक्ट 15B किसे रिलेटिड है यह पोतों के निर्मार से पोत यानि की यह जल जहाद जो होते हैं युद्ध की में जो उप्यो किया जाते हैं इनको पोत कहा जाता है यह प्रोजेक्ट कलकत्ता स्रेणी की बिद्धुनसक पोतों के निर्मार का अगला चरण है इसका निर्माण मजगाव डाक से पियाड लिम्टेड द्वारा किया गया है और इसके द्वारा प्रोजेक्ट 15B के द्वारा चार युद्ध पोतों का निर्माण किया जाना है कौन कौन से विशाखा पतनम, मोर मुगाव, इमफाल और सूरत ये पोत स्टील्थ गाइड़ मिझसाईल विद्धवनसक है इन से जो मिझसाईल सिस्टम जो लगाए गया है उनको ट्रैक नहीं किया जा सकता है रोजेक्ट 17A प्रोजेक्ट 17A, Frigates के तहत 5 में युद्भवत तार गिरी को लॉज़ किया गया कि वालिक सिरने के उन्नत संस्क्राण है पी 17 पोतों को भारती नौ सेना के युद्धपूत डिजाइन ब्यूरों ने गरेली रूप से डिजाइन किया गया है और इनके उपकराण और सिस्टम के लिए 75% आडर MSME सहित स्वदेशी कंपनियों को दिए गए है 75% आडर में स्वदेशी कंपनियों का ही हिस्सा रहता है प्रोजेक्ट 17A के द्वारा अब प्रोजेक्ट 75I इसका रिलेशन किसे है प्रोजेक्ट 75I के तहट के तहट 69 पंडुबियों का निर्माण किया जाना है प्रोजेक्ट 75I के तहट 69 पंडुबियों का निर्माण किया जाना है इसमें आधनिक पारमपरिक पंडुबियों के सुदेशी निर्माण की परिकलपना की गई है यह पंडुबियां फ्यूल सेल आधारित वायू सुतंत प्रड़ोदन सयंत्र उननत टार्पीडो आदी सहित समकालिक उपकरण हतियार और सेंसर से युक्त होंगी और बाकित हो गए यह मेकिन इंडिया द्वारा बनाया गया है भारती नोसे नपोत आइनस वागशीर आइनस वागशीर क्या है यह युद्ध पोत है प्रोजेक्ट 75 की छटी और अन्ति पड़ूबी वागशीर को समुदर में उतार दिया गया है यह डीजल अधारित 75 पी 75 आई है जो विदेशी फर्मुस से ली गई तकनिक के साथ सुदेशी पंड़ूबी निर्माण की एक योजना का हिस्सा है प्रोजेक्ट 75 आई के तहर्ट कलवरी खंडेरी करंज और वेला को शामिल किया गया है और निर्माण करता मजगाव डॉक से प्याड लिम्टे कुछ एर क्राफ्ट ड्रोन और हेलिकप्टर नियूज में थे उनको देख लेते हैं पहला है डोर्नियर 228 की पहली बाड़े जी कुडान को रवाना किया गया था इसलिए नियूज में था इसको हिंदुस्तान एरोनाटिक लिम्टेड ने डिजाइन किया है और यह सारव ज चट्रकी बीमान कंपनी अल Analytics Air को यह लीज में है अलाइनस एयर नागिक सिंचार आ यह भरत से भारत में निर्मित बदी बिवसाइए बिमान कंपनी जो यह बारत में बbonsलित विमान ने वाली कंपनी है अलायंस एयर इसका विमान अरुरांचल प्रदेश के दूर दराज के पांस शहरों में किया जाएगा जैकि उन पांस शहरों को असम के डिबरुगर से जोडने के लिए प्योग किया जाएगा डोडने यार टू टूटी एट का यह सरकार के उड़े देश का आम नागरिक प प्रचंड इसको भारती वाई सेना के बेड़े में सामिल किया गया है और यह ऐसा मतलब ऐसे देश जो लड़ाकू हेलिकप्टर अपने ही देश में बनाते हैं उन में से सातमा देश बन गया है भारत इसकी प्रहुप भी सेस्ता है कि इसकी रेंज 500 किलो मिटर है इस थाई तो तीन घंटे से अधिक का इस्थाय तो दे सकता है कौन एल लाइट कॉमबेट हेलिकप्टर प्रचंड और अधिक्तम उचाई है इसकी साड़े छे किलो मिटर यह दुनिया का एक मात्र ऐसा लड़ाकू हेलिकप्टर है जो 5000 मीटर की उचाई पर उड़ सकता है और यह हो गया सत्र को इंफ्राड सीकर से बचाता है सत्र को नहीं सत्र की मिसाईलों के इंफ्राड सीकर से भी बचाता है स्वदेशी इस्टेल्थ ड्रोन इंडेजिनस इस्टेल्थ ड्रोन विक्सित किया गया है अपनी इसने पहली उड़ान बरी है इस्टेल्थ ड्रोन को मानव रहित लड़ाकू बीमान भी कहा जाता है वायत मानव रहित अनुसंधान बीमान नामक ससस्त्र इस्टोल्थ ड्रेन कारक्रम गहा तक एक इसका पूर परती है अधियार दागिने से इसको गया बहुत ज़्याद इंपोर्टेंस नहीं है इसका भी किनुक घेलीकप्टर चिनुक इसको भी कई वर पूछा जा सकता है क्यूंकि यह इत्री अमेरिका में हवाए बीुप चलती है पिस एस फटी शेवर दो की उडान पर रोक लगा दी गही अमेरिका ने अपने इनकी उडान पर रोक लगा दी गई है लेकिन भारत सरकार 2019 में चिनी को भारती वायु सेना में सामिल कर लिया है और उधर अमेरिका रोक लगा दे रहा इसकी क्यों कि इनके हेलीकप्टर में आग लगने आग लग जाती है उड़ते उड़ते यह अचानक का लिफ्ट प्लेट फार्म है इसका उप्यूग सेन को तोब खाने उकरण और इंधन के परिवान के लिए किया जाता है इसका उप्यूग मानवी और आपदा रहत कार्वी में भी किया जा सकता है मुखरूब से इसी के लिए भारत सरकार द्वारा लिया गया है 2019 में लिम्टर ने इसको डिजाइन किया है तेजा स्मार्ग टू को 4.5 पीडी की मसीन के रूप में वरनित किया गया है इसके निर्वान का 75 भाग सुदेशी रूप से पूरा किया जाएगा और तो सब अबतुक चीज है यह नहीं पूछेगा कामी केज ड्रोन्स इसको पूछा के लिए कामी केज ड्रोन्स इंडियन आर्मी द्वारा उप्योग किया जाता है ना कि तुर्की द्वारा ना कि रूस द्वारा यह सब नहीं है इंडियन आर्मी द्वारा कामी केज ड्रोन्स का उप्योग किया जाता है पूरवी लद्दाक्सीमा पर यह छोटे अकार के मान ब्लेड्स के रूप में बाहर निकलते हैं यह लांच करने पर ब्लेड जैसे विंक्स बाहर निकलते हैं हर्मीज इस्टार लाइनर मानोरहिद बीमान इजराइल असाइन हवाई चेतर में ड्रोन की अनुमत देने वाला पहला देज बना है इजराइल के इन मुदन हर्मीज स्टार लाइन ड्रोन को किसी भी असाइन विमान की भाती असाइन हवाई चेतर में उलान भरने की अनुमति प्रदान करेगा कुछ और चीजें जो चर्चा में थे उनको देख लेते हैं डिर्टी बम ये रस्या यस यूथर यूद बे ये डिर्यूज में था रूस नहें दावा किया कि यूथति अरकर्ण कर रहा है कि रस्या डियूदे के स्वार में कर दा था है इसके वीस क्योंकि uranium होता है, radioactive material है, इससे स्वास्त पर गंभीर प्रणाम होते हैं इस बम में परमाणू बम के समान अत्यधिक समबर्धित रेडियो धर्मी सामगरी का उपयोग नहीं किया जाता है मतरब समान रूप से रेडियो धर्मी सामगरी का उपयोग किया जाता है, इसलिए डर्टी बम को परमाणू बम के तुलना में बहुत सस्ते में और तेजी से बनाया जा सकता है भारती सेनों को कुछ इंडिजिनस डिफेंस एक्विप्मेंट सौंपे गए हैं, उनमें से एक है एफ इनसास, यह क्या है? यह पैदल सेना की आधुन की करण का कारकरम है, इसके तहत सानिकों को तीन प्राथमिक उपरणाने से सुसजित किया जाएगा पहला है दिन और रात में कारगर होलोग्राफिक और रिफ्लेक्स साइट से युक्त अत्याधुनिक असाल्ट राइफरल दी जाएंगी जो कि होलोग्राफिक और रिफ्लेक्स साइट उसमें ऐसी टेकनोलाजी होगी कि आप उसमें होलोग्राफिक चित्र भी बना सकते हैं जो चीज इस पस्ट रूप से नहीं दिखती है शब जैकेट प्रवाइड करे जाएंगे और संचार निगरानी प्रणाली करवाई जाएगी इंटी परसनेल माइन निपूण क्या है इंटी परसनेल माइन है इसे साफट टारगेट ब्लास्ट म्यूनिश के रूप में जाना जाता है यह पुरानी NMM 14 मिसाल की जगह लेगी निपूर्ण क्या है यह याद रखिएगा निपूर्ण यह एक तरीके की माइन है माइन खदान वाली माइन्स नहीं माइन्स जो युद्चेतर में बिचाते हैं जैसे मूवी में आप देखा होंगे जैसे पैर रखते हैं बलाइसर जैसे वेट रटाते हैं और दूसरा क्या है यह लेंडिंग क्राफ्ट असाल्ट इनको प्रोबाइड कर वाया गया है इसे पैंगांग सो जील में वरतमान में प्योक की जाने वाली नावों के इस्तान पर लगाया जाएगा Landing Craft Assault इसला है कार्ल गुस्ताफ सरी गुस्ताफ कार्ल गुस्ताफ M4 यह अब इसम के चित्र में देख सकते हैं सुडेन ने गुस्ताफ में भी अपनी कार्ल गुस्ताफ M4 हथियर प्रणाली का निर्मान करेगा वुसका प्रोडक्षन भारत में करेगा कार्ल गुस्ताफ स्रेनी का उप्योग कर रही है उसमें से MK2 और MK3 संस्क्राउन का परिचलन कर रही है अब MK4 का किया जाएगा भारत में स्वीडन की ये कंपनी है कार्ल गुस्ताफ रिकाइल लिस राइफल एक मैन पोर्टेबल वा मल्टी रूल हतियार प्रणाली है M4 हतियार प्रणाली विविन प्रकार की गोला बारूद को दागने में सच्छम है इसमें इंटी आर्मर और इल्यूमिनेशन राउंड सामिल है इसके अधिक्तम सीमा 1500 मीटर तक की रिंज है इसकी कार्ल गुस्ताफ M4 की पिनाका मल्टी बेरल रॉकेट लांचर पिनाका ये आब 26 जनवरी में भी देखे होंगे पिनाका मल्टी बेरल रॉकेट लांचर अर्मेनिया में अर्मेनिया ने भारत में पिनाका के लिए पहला निर्याद और दिया है एक पहले निर्याद किसका था ब्रहमोस का और अब पिनाका का पिनाका मल्टी बैरल मल्टी बैरल रॉकेट लांचर प्रणाली एक सुदेशी रॉकेट प्रणाली है इसे DRDO ने विक्षित किया है यह एक मोबाइल यानि की रॉकेट लांचिंग सिस्टम जैसे टाटर ट्रक पर तैनात किया गया है इसके दिक्तम सीमा 40 किलो मीटर से 75 किलो मीटर के बीच में बताई गई है तब मर्सीबल प्लेट फार्म फार एकस्टिक करेक्टराइजेशन एंड इवैलुएशन इसका साट फार्म क्या है इस पेस एक अत्याधुनिक परिक्षण और मुल्यांकन सुविधा है इसे भारती नौसेना द्वारा उपियोग की जाने वाली सोनार प्रणालियों के लिए विक्षित किया गया है सोनार क्या होता है यह साउंड और नेविगेशन और रेंजिंग सिस्टम होता है जिसे DRDO ने विक्षित किया है इस पेस को DRDO ने विक्षित किया है और यह स्पेस है क्या इस पेस एक प्रकार की सोनार प्रणाली है यह याद रखेगा यह एक्जाम में पूछा जा सकता है समुद्र के अन्वेशन तथा मांचितरण में सहायक होता है सोनार इसका करण यह है कि ध्वनी तरंगे राडार और प्रकास तरंगों की तुलना में जल में अधिक दूरी तक जाती है यह भी याद रखने वाला पॉइंट है ध्वनी तरंगे राडार तरंगे रेडियो यह सुविधक यह सुविधक की विशेशता विशेश रूप से डिजाइन किये गए सबमर्सिबल प्लेट फाम में नहीं था है इस प्लेट फाम को सो मीटर की गहराई तक उतारा जा सकता है यह स्पेस एक प्रकार का सोनार ही है इसको ऐसा माइंड में रखिये स्पेस का उप्योग मुख रूप से सुनार प्रणालियों के मुल्यंगन के लिए किया जाएगा इसे सेंसर और ट्रंस ड्यूसर जैसे वेग्यानिक पैकेजों की तुरित तैनाती तसा आसानी रिकावरी संभा हो सकेगी अभ्यास अभ्यास क्या है अभ्यास का सबलता दिये हैं चोटे-चोटे नाम देने का पागल किये हुए लोगों को इसमें ट्विन अंडर स्लंग बूस्टर होते हैं जो यान को प्रार्रमिक तुरह पतान करते हैं वैसे ये एक्जाम में पूछेगा नहीं अभ्यास है क्या अभ्यास एक हाई स्पीड एक्स्पेंडेवल एरियल टार्गेट सिस्टम है जो कि कुले एक मिसाइल सिस्टम ही है यह सुदेशी वामानो रहित एरियल टार्गेट प्रणाली है यह हवाई खत्रों से निपटने में भारती ससस्त रुबलों को की साहता करेगी और यह डियार डियो द्वारा विक्सित किया गया है एक इनर्जी लेजर सिस्टम विक्सित करने के लिए रच्छा अनुसंदान और विकास संक्टन के साथ साज़ेदारी की है इसके तहर डियार डियो के सेंटर फार हाई इनर्जी सिस्टम और साइंसेच के साथ सायोग किया गया है हाई इनर्जी लेजर सिस्टम परयाप तापी और्जा का उच्वाद करते हैं यह पारंपरिक युदिसामगरी का उपयोक किये बिना एक लच को सीधे अपरभावी बना सकते बिना सीधे लेजर गीम डालेगा उसमें टंप्रेचर पैदा करेगा उस को खतम कर देगा निश्प प्रभावी कर देगा यह हथियार हवा जमीन समुद्र और अंत्रिच में लच्छ को प्रभावित कर सकते हैं अंत्रिचमेल अच्छ को प्रभावित कर सकते हैं आई एनर्जी लेजर सिस्टम एक यह एक प्रकार कर लेजर हतियार है हेल्स एक लेजर हतियार है यह निर्देशित उर्जा हतियार से संबंदित है निर्देशित उर्जा हतियार का यह एक ब्यापक सब्दावली है इसका उप्योग उन सभी प्रद्योगियों को इंगित करने के लिए किया जाता है जो केंद्रित विद्दुत चुम्प की उर्जा या परमाणू या उपरमाणू करों का बीम उत्पन कर सकते हैं भारत की परियुजनाएं इस चेतर में भारत को भारत जो हतियार विक्सित कर रहा है उसे डायरेक्शनली अन्रिस्ट्रिक्टेड रेगन दुर्गा टू यह भी याद रखेगा डायरेक्शनली अन्रिस्ट्रिक्टेड रेगन डायरेक्शनली अन्रिस्ट्रिक्टेड रेग दुरुगा सेकंड नाम दिया गया है जो कि जो कि यह बीम का उपयोग करती हैं अन्प परियुजना का है किलो एंपियर किलो एंपियर लीनियर इंजेक्टर प्रोजेक्ट आदित एयर डिफेंस डेजलर्स रूस फ्रांस जर्मानी यूनाटेट किंग्डम इजराइल और चीन विक्सित करने के लिए मजबूत करकरम संचालित कर रहे हैं ये डी एवी यानिकी निर्देशित उर्जा हत्यार डिरेक्शनल इनरजी वेपन्स विक्सित करने के लिए मजबूती से काम कर रहे हैं बटरफलाई माइन्स ये एक्जाम में सायद ही पूछा जाएगा लेकिन को देख लेते हैं जब यहां तक आ गए हैं रूस पर बटरफ्लाई माइन्स उप्योग करने का एक आरोप लगाया गया है यह खिलाओने की तरह दिखते हैं और यह बच्छों के लिए खतरनाक होते हैं फ्थे फ्म और यह यह फिए फ्म बन और फ्मर दो प्रकार किन्टी पर्सनेल लैंड मैंस हैं इनन्हीं अम्तर बटरफ्लाई मांच या ग्रीट कहा जाता है इन मांच को हिलीकाप्ट्रों से गिरा कर या तोप खान होगा या मोटारा की गोलों को क्यों करके बैलेस्टिक प्र मंदिर देशित इस्थान पर गिरता है लेंड माइन्स पर अंतराश्टी अभी समय ने इंटी परसनेल लेंड माइन्स को प्रतिबंदित किया हुआ है अलाकि रूस और यूक्रेन इसके हां स्थाचर करता नहीं है अज यहीं तक डिसकसन करते हैं अंगला टॉपिक नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे अगर आप यहां तक बने हुए हैं तो थैंक यू फॉर वाचिंग